हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wahsimple, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। श्रम संसाधन विभाग की तरफ से तिथि तय कर दिया गया है, पूरे बिहार में रोजगार मेला लगाया जाएगा। तिथि भी इसकी तय कर दी गई है। आपको बता दें आठवीं से लेकर, ठीक है, चाहे आपने आठवीं क्लास पास किया हो, नौवीं क्लास पास किया हो, मैट्रिक पास किया हो, इंटरमीडिएट पास किया हो, या ग्रेजुएशन पास कर लिया हो, या इंजीनियरिंग की कोर्स की हो, या एमबीए की हो, आपके पास डिग्री है लेकिन आपके पास नौकरी नहीं है, तो ऐसे कई सारी निजी कंपनियां आपके ज़िले में चलकर आएंगी और आपसे वहाँ पर कुछ दस्तावेज डॉक्यूमेंट्स लेगी, ठीक है, उसके बाद इंटरव्यू होगा और आपका सिलेक्शन होगा, आपको जॉब मिलेगा। हालांकि ये काम पहली बार नहीं हो रहा है, इससे पहले भी एक बार और हुआ था, ठीक है, और उससे पहले भी हुआ था, लेकिन इस बार जो है बड़े स्तर पर ये जो श्रम संसाधन विभाग की तरफ से कदम उठाया गया है, ताकि बिहार में जितने भी लोग हैं जिनके पास नॉलेज है और उन्होंने पढ़ाई की हुई है, डिग्री लिया हुआ है, लेकिन उनके पास कोई जॉब नहीं है, कोई रोज़गार नहीं है, तो ऐसे लोगों के लिए एक अच्छा सुनहरा मौका निकल करके आ रहा है कि आपके ज़िले में ही चलकर आएगी बहुत सारी कंपनियां जिसमें आप अपने मन मुताबिक इच्छा अनुसार आप उसमें जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब पूरी जान लेते हैं खबर विस्तार से, इसके लिए अप्लाई कैसे करना होगा वो भी हम बताएंगे वीडियो के अंत में। पहले समझते हैं कि जो ये आ, बहाली आ रहा है इसमें आपको कौन-कौन से ज़िले में कितने कितने तिथि हैं। हालांकि मैं यहाँ पर थोड़ा सा फास्टली बोलूँगा, तो चलिए अब आपको बताते हैं। आठवीं से लेकर मैट्रिक, इंटरमीडिएट, स्नातक, आईटीआई, पॉलिटेक्निक, इंजीनियरिंग व एमबीए सहित अन्य डिग्रीधारी युवाओं को विभिन्न सेक्टर में रोजगार मिलेंगे। 2023-24 में रोजगार मेला के लिए श्रम संसाधन विभाग ने तिथि तय कर दिया है। प्रमंडल स्तर पर दी दिवसीय जबकि जिला स्तर पर एक दिन का रोजगार मेला लगेगा। दरभंगा में प्रमंडल स्तरीय दो दिवसीय रोजगार मेला की शुरुआत तेईस और चौबीस जून से हो रही है। तो यहाँ पर आपको बता दें पटना में चौदह और पंद्रह जुलाई को रोजगार मेला निर्धारित है और मेले में बायोडाटा व अन्य कागजात के साथ शामिल होने का मौका आपको मिल रहा है। पिछले तीन वित्तीय वर्ष में सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से बावन हज़ार चार सौ इकसठ नियमित संविदा पर छत्तीस हज़ार दो सौ पचासी सहित ब्राह्मण स्रोत से एक लाख तेरह हज़ार छः सौ सतासी लोगों को रोजगार मिला है। दो हज़ार बाईस तेईस में नियोजन मेला और कैंप के माध्यम से पैंसठ हज़ार नौ सौ चौरासी लोगों को रोजगार यहाँ पर मिला है। तो चलिए अब जिला और रोजगार की रोजगार जो मेला होता है उसकी तिथि जो तय की गई है वो हम आपको बता दें। दरभंगा से जो है उनके लिए तेईस चौबीस जून रखा गया है, मधुबनी छब्बीस जून रखा गया है, सीतामढ़ी अट्ठाईस जून रखा गया है, शिवहर तीस जून रखा गया है, बेतिया तीन जुलाई, मोतिहारी पाँच जुलाई और भागलपुर छः जुलाई, बक्सर आठ जुलाई, भोजपुर दस जुलाई, बेगूसराय बारह जुलाई, खगड़िया तेरह जुलाई, पटना चौदह और पंद्रह जुलाई, नालंदा 17 जुलाई, लखीसराय 19 जुलाई, जहानाबाद 21 जुलाई, मुंगेर 24 और 25 जुलाई, बांका 26 जुलाई और गया यहाँ पर 28 29 जुलाई रखा गया है, अरवल 31 जुलाई, नवादा 2 अगस्त, शेखपुरा 3 अगस्त, जमुई 4 अगस्त, औरंगाबाद 7 अगस्त, रोहतास डालमिया नगर के लिए 9 अगस्त और कैमूर 11 अगस्त, मुजफ्फरपुर 13 व 14 अक्टूबर, समस्तीपुर 16 अक्टूबर, गोपालगंज 18 अक्टूबर, सीवान 20 अक्टूबर, छपरा 1 व 2 नवंबर, किशनगंज 6 नवंबर, अररिया 8 नवंबर और कटिहार 10 नवंबर, पूर्णिया 28 व 29 नवंबर, सुपौल 1 दिसंबर, मधेपुरा 4 दिसंबर और सहरसा में 7-8 दिसंबर को रखा गया है। आ, ये जो आयोजन है मेला, जिसके माध्यम से बहुत सारे लोग आएंगे और अपने अपने इच्छा अनुसार अपने अपने डॉक्यूमेंट्स जो उनके पास रहेगा, जो उनके पास डिग्री रहेगा, उसके आ, आ, यहाँ पर अनुसार वो Job प्राप्त करेंगे। अब यहाँ पर आगे आपको बताते चलें, जो इसके लिए आ, आपको आवेदन है वो आपको यहाँ पर नेशनल करियर सर्विस के पोर्टल पर आपको जा कर के एक पंजीकरण कर लेना है। जो Gov Of india के वेबसाइट है उसमें जा कर के आप पंजीकृत कर लेंगे, अपने आप को रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। वो कागजात और बाकी जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स दस्तावेज जो हैं उसको लेकर के आपको मेला में जाना है। अपने ज़िले में आप पता कर सकते हैं कौन से जगह पर वो जो मेला है वो लगेगा, वहाँ पर एक फॉर्म मिलेगा, आप उस फॉर्म को भर करके वहाँ पर जमा देंगे। अगर आप घर से रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं तो वहाँ पर भी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया होती है, वहाँ पर भी जा कर के आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हालांकि इसमें देखिए बहुत सारे लोग वहाँ पर पहुँचते हैं, तादाद जो है लाखों की होती है और सिलेक्शन जो है कुछ ही लोगों का हो पाता है। तो इसमें ज़्यादा पैनिक नहीं होना है और अपने इच्छा अनुसार आप देखेंगे कि अगर आपको जचता है, सही लगता है कि हाँ हमें इस क्षेत्र में जाना चाहिए और सैलरी ठीक ठाक वगैरह सब कुछ है, तो फिर आप उसमें आगे कदम बढ़ा सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो जो है आपको पसंद आएगा। पसंद आए वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्त के साथ, फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी एक और वीडियो फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए खुद अपने परिवार का ख्याल रखिए। Good bye, take care.